प्रभारी सचिव अपर्णा अरोड़ा ने अजमेर प्रवास के दौरान विभिन्न स्थानों पर निरीक्षण किया। उनके साथ जिला कलेक्टर डॉक्टर भारती दीक्षित भी मौजूद थी। कलेक्ट्रेट परिसर स्थित विभिन्न शाखाओं तथा कार्यालयों का निरीक्षण कर आवश्यक निर्देश प्रदान किए। सामान्य शाखा, विकास शाखा, न्याय शाखा, संस्थापन शाखा, आरटीआई शाखा, राजस्व शाखा, भूरिकार्ड शाखा, कोषालय, जिला अभिलेखालय, उपखंड अधिकारी कार्यालय तथा अतिरिक्त जिला कलेक्टर कार्यालय का भी निरीक्षण किया। उन्होंने कहा कि ई फाइलिंग के फाइल निस्तारण समय को कम किया जाए। फाइलों के विभिन्न स्तरों पर फाइलों के निस्तारण समय की अलग अलग समीक्षा करें। भूसंपरिवर्तन की पेंडेंसी नहीं रखें। भूमि आवंटन के प्रकरणों को शीघ्रता से निस्तारित करें। पुराने रिकॉर्ड व्यवस्थित पाए गए। कोषालय में बिलों की आपत्तियां समय पर पूरी करवाने साथ ही बिलों की पेंडेंसी नहीं रखने के निर्देश दिए। अजमेर विकास प्राधिकरण की आयुक्त नित्या के ने प्राधिकरण के कार्यों की जानकारी दी। सीवरेज ट्रीटमेंट प्लांट के पैरामीटर्स नियमित जांचने के निर्देश दिए, साथ ही आनासागर के ऑक्सीजन लेवल पर बराबर नजर बनाए रखें। जलकुंभी के कारण जलीय जंतुओं को नुकसान नहीं पहुंचना चाहिए। दस्तावेजों के स्कैनिंग कार्य का भी अवलोकन किया गया। इस कार्य की सराहना की गई। रिकॉर्ड रूम तथा नियोजन शाखा का कार्य भी देखा गया। प्राप्त शिकायतों के शीघ्र निस्तारण के निर्देश दिए। नियमन के कार्य को आचार संहिता के पश्चात तेज गति से किया जाए। नगर निगम के निरीक्षण के दौरान आयुक्त देशल दान साथ रहे। ई फाइलिंग सिस्टम में इनबॉक्स की पेंडेंसी देखी गई। विभिन्न शाखाओं का निरीक्षण किया गया। नगर निगम के अधिकारी सफाई का प्रतिदिन सुबह मौका निरीक्षण करेंगे। नालों की सफाई का कार्य मानसून से पहले पूर्ण करें। नालों की सफाई का मलबा सूखते ही हटाना सुनिश्चित किया जाए। शिकायतों के निस्तारण के लिए समेकित हेल्पलाइन स्थापित की जाए। अरोड़ा ने वन विभाग की सोमलपुर नर्सरी का भी निरीक्षण किया। निरीक्षण के समय मुख्य वन संरक्षक शारदा प्रताप सिंह, प्रशिक्षु आईएफएस वेंकटेश एवं उप वन संरक्षक सुगना राम जाट ने मानसून से पूर्व की गई तैयारियों से अवगत कराया। नर्सरी में तैयार पौधों को ऑनलाइन उपलब्ध कराने के लिए क्यूआर कोड जैसी व्यवस्था विकसित करने के निर्देश प्रदान किए। यहाँ मदर बेड में पौध तैयार करने की प्रक्रिया भी देखी। अरोड़ा ने कहा कि नर्सरी में कार्य करने वाले व्यक्तियों को प्रशिक्षण करवाया जाए। निरीक्षण के बाद अरोड़ा ने नर्सरी परिसर में पौधारोपण भी किया।